आज हम बिना चाशनी बनाए तिल गुड़ की इतनी soft और इतनी swadisht barfi बना करके तैयार करेंगे, जो कि मुंह में जाने के बाद में एकदम से घुल जाती है। तो चलिए दोस्तों, इस recipe को बना लेते हैं। recipe यदि आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिए। नमस्ते दोस्तों, Meri Bhojanshala में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, इस recipe को फटाफट से बना लेते हैं। तो तिल गुड़ की barfi बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर हम एक कढ़ाई रख देते हैं और इस कढ़ाई में हम डाल देते हैं एक कटोरी तिल। ग्राम में यदि देखा जाए तो ये 200 ग्राम तिल है। यहाँ पर मैंने इस barfi को बनाने के लिए ब्राउन तिल का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो वाइट तिल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम गैस की आंच को लो टू मीडियम रखते हुए इसे लगातार चलाते हुए पाँच से छः मिनट तक भून लेते हैं। तो तिल को भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसे हमें तब तक के भूनना होता है जब तक कि तिल फूल नहीं जाती है और इसमें से लगातार चटकने की आवाज़ नहीं आने लग जाती है, तब तक के इसे हमें भूनना होता है। तो ये देखिए, यहाँ पर पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और तिल यहाँ पर फुला हुआ दिखाई दे रहा है और इसमें से लगातार चटकने की आवाज़ आ रही है, यानी कि तिल हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम गैस की आंच को बंद कर देते हैं और इस तिल को ठंडा करने के लिए हम अलग से एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो तेल ठंडा होता है तब तक कि हम जिस थाली में या ट्रे में barfi जमाने वाले हैं उसे हम घी लगा करके चिकना कर लेते हैं, ताकि जब हम इसमें से barfi के पीस निकालें तो वो अच्छे से निकल जाए। और अब हमारे यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये तिल हमारा पूरे तरीके से ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे मिक्सी के जार में डाल देते हैं। फ्रेंड्स, तिल जब पूरे तरीके से ठंडा हो जाए तभी आप इसे पीसिएगा। और अब हम मिक्सी को बंद चालू करते हुए इसका दरदरा सा पाउडर बना करके तैयार कर लेते हैं। और लीजिए, मैंने यहाँ पर इसका पाउडर बना करके तैयार कर लिया है। तो अब हम इस जार में डाल देते हैं गुड़। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी तिल ली थी। एक कटोरी तिल के लिए एक ही कटोरी गुड़ लिया है। ग्राम में देखा जाए तो ये भी 200 ग्राम गुड़ है। तो इसे भी मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब हम जार का ढक्कन लगा देते हैं और इसे भी हम पीस करके तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए, मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है। तो अब हम इसकी barfi बनाना शुरू करते हैं। गैस पर हमने कढ़ाई रख दी है। इस कढ़ाई में हम एक चम्मच घी डाल देते हैं और जब घी यहाँ पर थोड़ा सा गर्म हो जाए, इसमें हमने जो तिल और गुड़ का पाउडर बना करके रखा है इसको डाल देते हैं। और अब हम गैस के आंच को धीमा रखेंगे और इसे बराबर चलाते हुए तब तक के पकाएंगे जब तक कि ये डो जैसा दिखने नहीं लग जाता है। तो जैसे जैसे हम इसे चलाते हुए पकाएंगे इसमें गुड़ पिघलने लगेगा और ये डो जैसा दिखाई देने लग जाएगा। तो यहाँ पर इसे चलाते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और इसमें गुड़ भी पिघल गया है और ये डो जैसा दिखाई दे रहा है।
तो अब हम इसमें डाल देते हैं कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच कटे हुए पिस्ता और साथ ही में हम डाल देते हैं एक चम्मच कटे हुए बादाम। इसी के साथ मैंने यहाँ पर चार हरी इलायची का पाउडर डाला है। हरी इलायची को छील करके उसके दाने निकाल करके और दरदरा सा कूट करके डाला है। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर डाला है। तो मिल्क पाउडर और ड्राई फ्रूट्स डालना इसमें आपकी इच्छा के ऊपर है। यदि आपकी इच्छा हो तो आप डालें और नहीं है तो न डालें। बिना मिल्क पाउडर और बिना ड्राई फ्रूट्स के भी ये barfi खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए तब तक के पकाना है जब तक ये पूरी तरीके से डो जैसा नहीं बन जाता है। और ये लीजिए, मैंने यहाँ पर इस मिश्रण को दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए पकाया है। ये मिश्रण अब हमारा कढ़ाई में छोड़ने लगा है और डो की तरह दिखाई दे रहा है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और फटाफट हम इसकी barfi जमा लेते हैं। तो जिस बर्तन में हमने घी लगा करके रखा था उस बर्तन में हम इस barfi के मिश्रण को डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से सेट कर देते हैं। और ये लीजिए, मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से सेट कर दिया है। अब हम इसकी गार्निश कर देते हैं। तो मैं यहाँ पर इसकी गार्निश थोड़े से कटे हुए पिस्ता से और कटे हुए बादाम से कर रही हूँ ताकि ये barfi हमारे दिखने में अच्छी लगे। और अब हम स्पैचुला की मदद से इसे अच्छे से सेट कर देते हैं ताकि ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर से निकले नहीं। तो barfi को मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया है। अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए जमने के लिए ऐसा ही छोड़ देते हैं ताकि barfi जम करके सेट हो जाए। और ये लीजिए, हमारे यहाँ पर 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और barfi हमारे यहाँ पर सेट हो चुकी है। तो अब हम इसको पीस में कट कर लेते हैं। barfi के पीस आप अपनी इच्छा से छोटे बड़े आपको जैसे भी रखना है आप उस तरीके से इसे कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे चौकोर पीस में काट रही हूँ। दोस्तों, आप एक बार इस barfi की recipe को ज़रूर बना करके देखना, सच में खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार हुई है। और देखिए, मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ कि barfi हमारी कितनी ज़्यादा soft बनी है। ये देखिए, एकदम मुंह में घुल जाने वाली हमारी ये barfi बन करके तैयार हुई है। तो चलिए अब हम barfi के सारे पीस निकाल करके एक प्लेट में रख लेते हैं। और लीजिए, बहुत ही soft और बहुत ही swadisht हमारी ये barfi बनकर के तैयार है। यदि आपको recipe पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर करिए।